नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मंडे है आज 1 अगस्त 2022, डेली न्यूज एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। एडिटोरियल के आज छह आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करूँगा। कौन कौन से हैं? डब्ल्यूटीओ में व्हीट वेवर की डिमांड को लेकर इंडिया ने क्या क्या अचीव किया, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के प्रेसिडेंट बनने से क्या सच में ट्राइबल कम्युनिटी का उद्धार होगा, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट कितना इफेक्टिव है, इसके बारे में बात करेंगे। यूरेशिया को क्लोज लाया जा रहा है international north south transport corridor के थ्रू। फिर भाई ओवरऑल पार्लियामेंट्री स्टैंडर्ड्स गिर गए हैं, इसके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। क्या डीएमके और बीजेपी के बीच में कोई पॉलिटिकल रिप्रोचमेंट हो रहा है, इसके बारे में बात की जा रही है। फिर कोर कंस्ट्रेंट्स, ये जो हमारा एट कोर इंडस्ट्रीज है ना, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की, इसके रिस्पेक्ट में कुछ फिगर्स डिस्कस किए जा रहे हैं। तो ये छह आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। एक आर्टिकल यहाँ पे पीएमएलए वर्डिक्ट को लेके है, तो इसके बारे में आज की Current Affairs में भी न्यूज है, तो अलग से डिस्कस नहीं कर रहा हूं। मैंने पहले भी पीएमएलए वर्डिक्ट आपके साथ डिस्कस किया है, तो ये एक पर्टिकुलर आर्टिकल छोड़ के बाकी छह के छह एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे। फिर एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है कि भाई तीन झारखंड के एमएलए को बंगाल पुलिस ने अरेस्ट किया है। ये अपनी गाड़ी में 49 लाख रुपए कैश लेके जा रहे थे। तो अब इतना बड़ा अमाउंट कैश में इनकी गाड़ी में कैसे आया, इस रिस्पेक्ट में भाई इनसे पूछताछ चल रही है। तो पॉलिटिकल ब्लेम गेमिंग भी शुरू हो गई है, बीजेपी कुछ बोल रही है, कांग्रेस कुछ बोल रही है, तृणमूल कांग्रेस कुछ बोल रही है, तो इस न्यूज को देखेंगे। फिर Hindustan aeronautics limited 12 light utility helicopters provide करेगी। उसके साथ साथ 11 अपाचे हेलीकॉप्टर्स हम यूएस से और खरीद रहे हैं इंडियन आर्मी के लिए। वैसे मैं बता दूँ कि पहले ऑलरेडी 28 अपाचे हेलीकॉप्टर्स इंडिया के अंदर आ चुके हैं या ऑलमोस्ट पहुँच चुके हैं, तो ये न्यूज देखेंगे। अंडर ट्रायल्स के लिए पीएमएलए वर्डिक्ट एक हर्डल बन के सामने आया है। पीएमएलए वर्डिक्ट के बारे में डिस्कस कर चुका हूं, ये एक छोटी सी न्यूज यहाँ पे डिस्कस करेंगे, इसलिए एडिटोरियल डिस्कस नहीं किया है। कोविन ऐप को अब यहाँ पे थोड़ा और बढ़ाया जा रहा है, एक्सपेंड किया जा रहा है। कोविन ऐप आपको पता है कोविड के वैक्सीनेशन के लिए इस्तेमाल की गई, लेकिन अब इसके कामों को थोड़ा और एक्सपेंड किया जाएगा, कौन से बेसिस पे, इसके बारे में बात करेंगे। इंडिया का एविएशन सेक्टर एब्सोल्युटली सेफ है, यह बताया जा रहा है, किस बेसिस पे, इसको देखेंगे। और चाइनीज रॉकेट का जो डेब्री है वो अर्थ पे गिरा है, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो इतनी न्यूज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ठीक है भाई। आगे बढ़ने से पहले वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। Languish, be kept in an undesirable place और सिचुएशन, मतलब भाई बेकार सी जगह पे आपको रख देना। एंड जैसे कि I have been languishing in jail since 2013, मतलब लंबे समय से पड़े हुए हैं जेल में। या फिर क्या होता है कि आप आईएएस बने, कोई गंदी पोस्टिंग दे दी आपको, तो I have been languishing in department for two years. Basically एक खराब जगह जो आपके लिए डिजायरेबल नहीं है वहाँ पे आपको डाल देना, एक खराब जगह पे या सिचुएशन में, इसको लैंग्विश बोलते हो। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे आपसे जुड़ता हूँ, Telegram Group पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और लेक्चर की नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस चैनल को शेयर करें दोस्तों, इट इज हेल्पफुल. और सुपर thanks का ऑप्शन नीचे एक्टिव, आप चाहें तो हेल्प कर सकते हैं। चलिए पहली news, Bengal police arrest three Jharkhand MLAs, GS paper four corruption.
तो भैया क्या हुआ है कि तीन कांग्रेस के एमएलए, एक है जामतारा के एमएलए इरफान अंसारी, दूसरे हैं खिजरी के एमएलए राजेश कचाप, तीसरे हैं कोलीबीरा के एमएलए नमन बिक्सल कोंगारी। ये जा रहे थे, इनके व्हीकल्स में 50 लाख रुपए मिला है। वेस्ट बंगाल की पुलिस ने इनको अरेस्ट कर लिया और कांग्रेस ने इन तीनों ही एमएलए को एक्सपेल कर दिया है, पार्टी से निकाल दिया है। इनके ऊपर एक इल्जाम लगाया जा रहा है कि भाई ये शायद हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे थे, शायद कांग्रेस की सरकार को धोखा देने वाले थे। बेसिकली रांची के अंगे अंदर इनके ऊपर एक पुलिस कंप्लेन भी हुई है। इल्जाम यह है कि झारखंड की सरकार को गिराने का यहाँ पे प्लान था बीजेपी का, और बीजेपी के बिहाफ पे ये तीन कांग्रेस के एमएलए काम कर रहे थे, ऐसा कांग्रेस ने बोला है। मैं आपको ये बता दूँ, ऐसा कांग्रेस का कहना है। बीजेपी को ऑब्वियसली बहुत बोलना है कि भाई ये हमारे ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अभी के लिए वेस्ट बंगाल पुलिस के क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के पास हैं ये तीनों एमएलए 10 अगस्त तक। ओके, जो कांग्रेस के लीडर है Avinash Pandey, general secretary Jharkhand incharge, इन्होंने ओपनली बोला है कि भाई ये तीनों लोग कांग्रेस की सरकार गिराना चाहते हैं झारखंड के अंदर, इसलिए हम इनको यहाँ पे निकाल रहे हैं। ऐसा बताया जाता है कि सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी की मदद से एमएलए को धमकाया जा रहा है, ओवरऑल इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिराने की बात की जा रही है। इस प्रकार के इल्जाम अक्सर कर कांग्रेस और बाकी अपोजिशन की पार्टीज बीजेपी के ऊपर लगाती है। आर्टिकल 194 की बात कर लेते हैं। 194 क्लॉज 1 क्या है? Freedom of speech in state legislature. तो भैया किसी भी एमएलए के पास प्रोविजंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से लेजिस्लेचर के अंदर बोलने की अभिव्यक्ति है, आजादी है। आर्टिकल 194 क्लॉज 2 क्या बोलता है कि एक एमएलए हाउस के अंदर, लेजिस्लेचर के अंदर अगर किसी रिपोर्ट पे कोई बातचीत करता है, कोई वोट डालता है, किसी पेपर पे अपने व्यू पॉइंट्स देता है, प्रोसीडिंग्स ऑफ द हाउस में पार्टिसिपेट करता है, तो उसके लिए उसको लीगली लायबल नहीं माना जाएगा। लेकिन हाँ, क्रिमिनल ऑफेंसेस में ट्राई किया जा सकता है। अगर आप कोई क्राइम कर देते हो, मर्डर, रेप, तो उस केस में भैया आपको पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर के बाद अरेस्ट भी किया जा सकता है और प्रोसिक्यूट भी किया जा सकता है। फिर next, HAL to supply twelve light utility helicopters to armed forces. GS paper 3 defence में न्यूज आपको काम आएगी। देखिए यहाँ पे तीन चार न्यूज एक साथ जुड़ी हुई है। एक तो आर्मी को 11 मोर अपाचे हेलीकॉप्टर्स चाहिए यूएस से, उसके साथ साथ हम लोग कुछ इंडिजीनियसली बिल्ट हेलीकॉप्टर्स बनाते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। एक है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स एलसीएच, एक है लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स एलयूएच। तो भैया 12, अच्छा कॉम्बैट हेलीकॉप्टर आप समझ सकते हो कि एक्टिव वॉर में और कॉम्बैट ऑपरेशंस में काम आएगा, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे। और लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स क्या है कि भाई ट्रांसपोर्ट करना है कुछ पर्सनल्स को, कुछ सामान अर्जेंट बेसिस पे लेके जाना है, डिजास्टर रिलीफ में इस्तेमाल करना है, तो उसके लिए लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स होते हैं। तो 12 लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर सर्विसेज के लिए, आर्मी नेवी के लिए, एयरफोर्स के लिए मैन्युफैक्चर करेगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। ठीक है, ये जो 12 लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स हैं, ये ओवरऑल आप कह सकते हो कि इंडिया के अंदर पूरी तरीके से इंडिजीनियसली बनाए गए हैं। लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भी आप कह सकते हो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा बनाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ 11 अपाचे 64 ई अटैक हेलीकॉप्टर्स हम यूएस से ले रहे हैं, आर्मी नेगोशिएशन कर रही है। वैसे तो देखा जाए हमने 39 अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर्स का ऑर्डर रखा था यूएस से, उसमें से कुछ नेवी के पास गए हैं, कुछ एयरफोर्स के पास गए और कुछ आर्मी के पास आ रहे हैं। तो ये जो लास्ट लॉट है 11 का, ये आर्मी के पास है। ओके, लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स और कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स के ऊपर काम चल रहा है। एक रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन दी जा रही है। एक्चुअली क्या है, लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स हम एचएएल से एक मेजर स्केल पे प्रोक्योर करना चाह रहे हैं, ओवरऑल एक बड़े स्केल पे, क्योंकि ये पूरी तरीके से इंडिजीनियसली बिल्ट है। तो इसके लिए रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन दिया गया है, इसके ऊपर बातचीत चल रही है। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने पैसे का भी आप कह लो एलोकेशन इसके लिए अप्रूव कर दिया है। देखा जाए तो जो पहला लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर का स्क्वाड्रन था ये बेंगलुरु में जून में प्लेस किया गया और इसको line of actual control eastern command China border पे अभी के लिए शिफ्ट किया जा रहा है। ओके, देखा जाए तो आगे आने वाले कुछ सालों में 111 लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर और 95 light combat helicopters army procure करेगी एचएएल से। तो ये अपने आप में इंडिजिनाइजेशन के फेवर में भी जा रहा है, हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी को भी बूस्ट देगा और हमारी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस को भी यहाँ पे बढ़ाएगा। ये जो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स है ना, ये माउंटेन्स में कॉम्बैट रोल के लिए बनाए गए हैं और एक जो एलसीएच यूनिट होगी उसमें ऐसे 10 हेलीकॉप्टर्स प्लेस किए जाएंगे और पहला एलसीएच स्क्वाड्रन पहले अगले कुछ महीनों में IF schedule करेगा, मोस्ट प्रॉब्ली उसको एलएसी पे प्लेस किया जाएगा। वैसे मैं बता दूं यूएस से 39 अपाचे 64 ई अटैक हेलीकॉप्टर्स का ऑर्डर देने के लिए कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने अप्रूवल दिया था, जिसमें से आईएएफ ने 22 इंडक्ट कर लिए हैं। सितंबर 2015 में एग्रीमेंट साइन हुआ था। जो आखिरी के 10 हैं वो आने हैं किसके पास, आर्मी के पास। तो उसी के लिए बेसिकली आप कह लो ओवरऑल निगोशिएशन लंबे समय से चालू है। ऐसा कहा जा रहा है कि अगले 2024 तक ये जो बचे हुए आर्मी के अपाची अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं ये आ जाएंगे और कुछ और की डीलिंग अभी के लिए चल रही है। ठीक है, देखिए क्या है कि आर्मी और आईएएफ दोनों को मिलकर लगभग 400 हेलीकॉप्टर्स की रिक्वायरमेंट है। और कुछ पुरानी चीता और चेतक हेलीकॉप्टर्स को रिटायर भी करना है, क्योंकि इन हेलीकॉप्टर एक्सीडेंट्स में जब जान जाती है तो चीजें अच्छी नहीं लगती। उसके साथ साथ देखो तो हम लोग 200 K eight two twenty six T utility helicopters भी इस्तेमाल करते हैं, जो कि रशिया से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के थ्रू बनाए गए। हालांकि रशियन हेलीकॉप्टर्स में एक प्रॉब्लम है, वो क्रैश थोड़ा ज्यादा करते हैं। यूएस हेलीकॉप्टर्स भी क्रैश करते हैं बट उतना नहीं करते हैं। तो ओवरऑल क्रैश वाला एलिमेंट और सेफ्टी वाले एलिमेंट को भी यहाँ पे कंसीडर किया जा रहा है। फिर next bill GS paper two judiciary, PMLA verdict hurdle for under trials. देखिए क्या है, जो 545 पेज का जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट का, इसके ऊपर बात की जा रही है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ के अंदर। मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट की बात की जाए तो ये एक्ट बेसिकली है आपका 2002 का।
मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए लीगल फ्रेमवर्क बनाना। मनी लॉन्ड्रिंग क्या है कि इंडिया के अंदर जो आपका पैसा है, चाहे वो ब्लैक हो चाहे वो व्हाइट हो, आप उस पैसे को फॉरेन के मार्केट में भेज दो और उसको अलग अलग चैनल से घुमाते हुए अपने पास लेके आओ। जैसे आपने कुछ मूवी देखी होगी, जैसे मुझे कोई एग्जाम्पल याद नहीं आ रहा है, एक मूवी थी इसकी परिणीति चोपड़ा की, उसमें कोई हैदराबादी हीरो मतलब लड़के से प्यार हो जाता है उसको, खाने पीने पे बेस्ड है। तो उसमें क्या होता है कि शायद 80-90 लाख रुपया कुछ ब्लैक की मनी एक हवाला एजेंट को दी और हवाला एजेंट ने 10 परसेंट अपना काट के बहत्तर लाख रुपया आपके अकाउंट में व्हाइट में ट्रांसफ़र करवा दिए। तो इसको आप एक प्रकार का हवाला ट्रांजैक्शन करते हो, मनी लॉन्ड्रिंग कहते हो। मतलब ओवरऑल मनी एक हैंड से निकला, एच वन से निकला, उसने चार पाँच छह सात हैंड क्रॉस किए जो कि फॉरेन में बेस्ड है, और फिर वो वापस एच वन के पास आ गया। तो गया ब्लैक के फॉर्म में बट आया व्हाइट के फॉर्म में। तो ये मनी लॉन्ड्रिंग ये काफ़ी खतरनाक होती है। ओवरऑल ये हमारे देश की सिक्योरिटी को अफेक्ट करती है। इस मनी लॉन्ड्रिंग के थ्रू हमारे देश में टेररिस्ट नेटवर्क्स, ड्रग कार्टल्स को पैसा पहुँचता है। तो financial institutions, RBI, mutual funds, insurance companies, financial intermediaries, इनके ऊपर बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस इंपोज किए जाते हैं ताकि मनी लॉन्ड्रिंग ना हो सके। अब इस पीएमएलए एक्ट 2002 में 2012 में कुछ अमेंडमेंट्स किए गए थे, जिसमें रिपोर्टिंग एंटिटी में banking companies, financial institutions, intermediaries को रखा गया था। पीएमएलए 2002 में जो मैक्सिमम पेनाल्टी थी वो पाँच लाख की थी। अब इस मैक्सिमम पेनाल्टी को हटा दिया गया, कितनी भी बड़ी पेनाल्टी और कितनी बड़ी जेल की सजा दी जा सकती है। आपकी प्रॉपर्टी कन्फिस्केट हो सकती है, प्रोविजनली अटैच हो सकती है, ठीक है ना। और जेल में गए तो बचोगे नहीं, यही तो यहाँ पे बेसिकली आर्टिकल है। हुआ यहाँ पे क्या है कि देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने पीएमएलए एक्ट के सारे प्रोविजंस को सही माना है। तो पीएमएलए एक्ट के अंदर आपको बेल जल्दी मिलने वाली नहीं है। वैसे देखा जाए तो पीएमएलए एक्ट के अंदर जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, और पीएमएलए एक्ट के अंदर सैंतालीस सौ केसेस अभी इन्वेस्टिगेट हो रहे हैं, जिसमें छह दशमलव एक लाख प्रिजनर्स जेल में बंद है, अस्सी प्रतिशत अंडर ट्रायल है। डायरेक्टरेट ऑफ़ एनफोर्समेंट इंडिया की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी और प्रीमियर इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है। इकोनॉमिक लॉज जब वायलेट होते हैं, इकोनॉमिक ऑफेंसेस होते हैं, इकोनॉमिक क्राइम से लड़ना है, तब इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट प्ले में आ जाएगा। तो करप्शन हो गया, मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, इस प्रकार की चीजों में आप कह लो ईडी बहुत एक्टिव हो जाता है, ठीक है। तो अब देखो, तो पीएमएलए के अंदर जो ट्विल कंडीशंस है जेल की, इसके ऊपर सवाल उठाएगा। ट्विल कंडीशंस क्या है भाई यहाँ पर? तो देखिए, जब आप बेल के लिए अप्लाई करोगे तो आपको यह प्रूव करना है कि आपने क्राइम नहीं किया है, ठीक है ना। जब आप बेल के लिए अप्लाई करोगे, नॉर्मल कर केसेस में क्या होता है, इंडियन पीनल कोड के सेक्शन के अंदर अगर आप चार्ज किए जा रहे हो, आप बेल के लिए अप्लाई करोगे तो उस समय पे जज को क्या देखना है, सिर्फ इतना देखना है कि भाई बेल देने से बंदा भाग तो नहीं जाएगा या फिर ओवरऑल प्रोसिक्यूशन में अड़चन तो पैदा नहीं करेगा, बस इतना चेक करना होता है।
पीएमएलए के अंदर अगर आपके ऊपर इल्जाम लगा दिया है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने या किसी और एजेंसी ने, तो आपको प्रूव करना है बेल के समय पे कि आप निर्दोष हो, तो ही आपको बेल मिलेगी। और at the same point of time आपको यह भी प्रूव करना है कि अगर एक बार आपको बेल दे दी गई तो उसके बाद आप जाके कुछ हैंकी पैंकी या उल्टा सीधा काम फिर से नहीं करोगे। तो ट्विन कंडीशंस इंपोज की गई बेल के अंदर। तो इससे होता यह कि लिटरली बेल मिलने के चांसेस नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाते हैं। समझ गए? तो ये जो बेल एज अ राइट वाला जो आप कह लो ना, ये सिद्धांत है, ये यहाँ पे बेसिकली वायलेट हो जाता है। सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि भाई ये जो पीएमएलए के अंदर चेंजेस हैं, जो बेल कंडीशंस है, ये मनी लॉन्ड्रिंग को रोकेंगे। अब देखिए समझिए बात को, जो पेटिशनर्स है, पेटिशनर्स बोल रहे हैं कि भाई एक्चुअली में यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं। TADA terrorist activities disruption act और UAPA unlawful activities prevention act, TADA तो देखो अब है नहीं, यूएपीए है। इन दोनों के अंदर जितनी स्ट्रिंजेंट बेल कंडीशन है उससे ज्यादा स्ट्रिंजेंट बेल कंडीशन पीएमएलए के अंदर है। ये लॉजिक दिया पेटिशनर ने किसको? सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट ने बोला बिल्कुल होगा, money laundering is equal to terrorism. देखिए कुछ हद तक ये बात सही है, मनी लॉन्ड्रिंग से चलते हमारे देश के बहुत से टेररिस्टों के पास पहुंचा पहुंचता है, ड्रग कार्टल्स के पास पहुंचा पहुंचता है, तो हमारी देश की सिक्योरिटी बहुत हद तक कॉम्प्रोमाइज होती है इस मनी लॉन्ड्रिंग के क्राइम के चलते। लेकिन हाँ, कुछ छोटे मोटे ऑफेंसेस करने वाले लोग भी हैं। तो पेटिशनर यही बोल रहा है कि जो छोटे मोटे ऑफेंसेस करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ इतनी स्ट्रिक्ट कंडीशन लगाना सही नहीं है, बट सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है सही है, आप मनी लॉन्ड्रिंग करेंगे तो बेल आपके लिए मुश्किल है। मतलब बेसिकली मनी लॉन्ड्रिंग लॉ के अंदर ओवरऑल ईडी को पूरी खुली ताकत दे दी गई है, बेल मिलना ऑलमोस्ट यहाँ पे इम्पॉसिबल सा हो गया है। और इन रिस्ट्रिक्टिव कंडीशंस को सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूवल भी दिया है। अब इस कंटेक्स्ट में अभी सुप्रीम कोर्ट का जुलाई का एक जजमेंट है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था bail and not jail should be the rule. Basically क्या हुआ, 16 जुलाई को chief justice of India N V Ramana के अंदर ही एक बेंच ने बोला कि देखिए ज्यादातर केसेस में आप बेल दे दो बेटर रहेगा, देश के अंदर बहुत सारे अंडर ट्रायल प्रिजनर्स हैं, इनको लंबे समय तक जेल में रखना ठीक नहीं है, क्योंकि इन अंडर ट्रायल क्रिमिनल्स का जो केस होता है ना, क्रिमिनल तो नहीं बोलना चाहिए, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स बोलना चाहिए, इनका जो केस होता है वो कभी-कभी सुनवाई के लिए लेट आता है, तो सुनवाई के लिए केस लेट आ रहा है उसके लिए आप एक इंडिविजुअल को पकड़ के जेल में बंद रखो तो ये एक सही अप्रोच नहीं है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई bail is the rule, jail should not be the rule. लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो अप्रूवल दिया है ये पीएमएलए एक्ट के अंदर के प्रोविजंस को, इसमें जेल रूल बन गया और बेल एक्सेप्शन बन गया। तो इसी कंटेक्स्ट में पीएमएलए के इन अमेंडमेंट्स को यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है और लंबे समय तक क्रिटिसाइज किया जाएगा अनटिल अनलेस सुप्रीम कोर्ट कोई नई बेंच बना के ओवरऑल अपने ही पुराने जजमेंट को ओवररूल ना करे। Next by CoWIN to grid universal immunisation GS paper two health policy.
देखिए भाई क्या है, कोविन एज अ प्लेटफॉर्म बहुत सक्सेसफुल रहा है कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन में। पूरा कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन इस कोविन प्लेटफॉर्म के दम पे हुआ है। एक ऐसा वेब पोर्टल है जिसमें ऐप के थ्रू भी आप अपना वैक्सीनेशन स्लॉट बुक कर सकते हो, वेबसाइट पे भी जाके आप अपना वैक्सीनेशन स्लॉट बुक कर सकते हो। अब सरकार का टारगेट ये है कि कोविड वैक्सीनेशन के साथ साथ हम यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को भी कोविन ऐप से जोड़ेंगे। तो अब जो बच्चों का यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन होता है या फिर एडल्ट्स का भी जिन वैक्सीन में इम्यूनाइजेशन हो रहा है, जैसे एचपीवी वगैरह की वैक्सीन हो गई, तो उसमें भी ओवरऑल और बहुत प्रकार के इम्यूनाइजेशन होते हैं, हेपेटाइटिस हो गया और बहुत सी बीमारियां हैं, तो इन इम्यूनाइजेशन को भी और यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बच्चों को भी ओवरऑल कोविन ऐप से जोड़ा जाएगा। तो अब मदर्स हो गई, बेबीज हो गई, उनके लिए वैक्सीनेशन सेंटर ढूंढना, कैंप ढूंढना काफी आसान हो जाएगा। अपने वैक्सीनेशन कैलेंडर पे ध्यान रखना, अपने अलर्ट लगाना कि हाँ भाई पिछली बार कब वैक्सीनेशन हुआ था, अगली बार कब वैक्सीनेशन कराना है, ये सब अब कोविन ऐप के थ्रू होगा। इसके साथ साथ कहां कहां पे ब्लड डोनेशन कैंप लगाए जाते हैं, कहां कहां पे ऑर्गन डोनेशन किया जाता है, कैसे आपको ब्लड के यूनिट्स मिल सकते हैं, ऑर्गन डोनेशन का फायदा मिल सकता है, ये सब चीजें भी कोविन के इस पर्टिकुलर ऐप पे डिस्प्ले की जाएंगी। तो आप कह सकते हो जो कोविन सिस्टम है ये अपने आप में एक नया माइलस्टोन आगे आने वाले समय में बनाने वाला है। ईज ऑफ टेक्नोलॉजी के बेसिस पे यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को भी कोविन ऐप से जोड़ दिया जाएगा। प्लस एक और बात बोली जा रही है, कोविन प्लेटफॉर्म में सरकार का बोलना है कि कोई मेजर डाटा लीक की खबर निकल के नहीं आई है, अपने आप में जबरदस्त इंटरऑपरेबल है, डिजिटल पब्लिक गुड है जो कि भारत के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस और आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन के थ्रू लोगों के पास पहुंच रहा है। यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम की बात की जाए तो 1978 में शुरू हुआ expanded programme of immunisation ministry of health and family welfare के द्वारा। 1985 में इसको यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बना दिया गया, जिसके चलते बच्चों में और प्रेग्नेंट वुमेन में overall 12 vaccine preventable death diseases के लिए वैक्सीन दी जाती है। वैसे तो देखा जाए तो इम्यूनाइजेशन कवरेज 2009 से लेकर 2013 के बीच में सिर्फ एक प्रतिशत पर ईयर की स्पीड से बढ़ा है, बट फिर भी ठीक ठाक वैक्सीनेशन कवरेज हो रहा है। इसको और पुश देने के लिए 2015 में लॉन्च किया गया मिशन इंद्रधनुष, जिससे इम्यूनाइजेशन कवरेज को 90 प्रतिशत तक लेके जाया जाए और इसी को ओवरऑल यहां पे प्रमोट किया जा रहा है कोविन ऐप के थ्रू। नेक्स्ट है GS paper three, food food security तो खैर नहीं है यहाँ पे, इंडिया एविएशन सेक्टर की बात हो रही है। DGCA director general of civil aviation का यहाँ पे बोलना है कि जो भी रिसेंटली टेक्निकल स्नैक्स अलग अलग एयरलाइंस में देखने को मिले थे उसमें इतनी कोई खतरे की बात नहीं थी। पिछले 16 दिन में 15 टेक्निकल स्नैक्स रिपोर्ट हुए। डीजीसीए ने कॉम्प्रिहेंसिव ऑडिट कंडक्ट करवाया। स्पाइस जेट की तो 50 परसेंट फ्लाइट्स ग्राउंड कर दी गई और अभी रिसेंटली पता किया गया कि भाई हमारा Indian civil aviation sector absolutely safe है, डरने की कोई बात नहीं है। हम इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के सारे प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं। जो रिसेंट टेक्निकल स्नैक्स हुए हैं वो रूटीन टेक्निकल स्नैक है। इस ऐसे किसी स्नैक से कोई मेजर एक्सीडेंट हो जाए ऐसा नहीं है। इस प्रकार के स्नैक रिसेंटली फॉरेन एयरलाइंस में भी हुए।
फॉरेन एयरलाइंस में पिछले 16 दिन में 15 टेक्निकल स्नैग हुए हैं। बट फॉरेन एयरलाइंस में कौन से स्पेसिफिक टेक्निकल स्नैग हुए इसके बारे में वो जानकारी ओपन नहीं की गई है। बट डीजीसीए ने लोगों को भरोसा दिलाया कि आप चिंता मत करिए, ये जो टेक्निकल स्नैक्स है, ये रूटीन स्नैक्स है, अक्सर कर होते रहते हैं। जैसे विंडशील्ड का टूट जाना तो उसको बदल देना, किसी पर्टिकुलर कंपोनेंट को बदल देना, इससे कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं है, लोगों को यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है। एक्चुअली में डीजीसीए ने दो महीने का स्पेशल ऑडिट करा रखा है। पैंडेमिक के बाद से एयरक्राफ्ट मूवमेंट तेज हो चुका है, 6000 एयरक्राफ्ट मूवमेंट इंडियन स्पेस में हो रहा है। जो इंडिया के एयर स्पेस को इस्तेमाल करते हैं उनको अगर आप मिला दो, जो इंडिया में लैंड नहीं करते, तो 7000 मूवमेंट्स हैं। तो कुल मिला के ओवरऑल अगर देखा जाए तो पिछले कुछ महीनों में जो खबरें निकल के आ रही थी, एक अप्रैल से 30 जून के बीच में डेढ़ सौ एक्सीडेंट हुए हैं, वो उसमें से कोई भी बहुत डेंजरस, बहुत बड़ी आप कह लो एक्सीडेंट कॉज करने वाला इंसिडेंट नहीं था। फिर भाई चाइनीज रॉकेट का डेब्रिस गिरा है अर्थ के ऊपर। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, यूएस स्पेस कमांड ने बोला है कि पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना का लॉन्ग मार्च फाइव बी ये फिर से इंडियन ओशन के अंदर गिरा। एक्चुअली में क्या है कि चाइना का जो स्पेस प्रोजेक्ट है, जो स्पेस स्टेशन है, जिसका नाम है तियांगोंग स्पेस स्टेशन, इस तियांगोंग स्पेस स्टेशन के लिए तीन स्पेस ऑब्जेक्ट्स लेके जा रहा था ये पर्टिकुलर रॉकेट, और ये रॉकेट धड़ा से गिरा है इंडियन ओशन में। लॉन्ग मार्च फाइव बी रॉकेट है ये। ये पर्टिकुलर रॉकेट फिलीपींस के पालावान आइलैंड से उड़ता हुआ सुलू सी में जाके गिरा है। तो यूएस बोल रहा है कि ये चाइना की इनसेंसिटिवनेस है, ये रॉकेट कहीं गिर सकता था, इररिस्पॉन्सिबल और रिस्की बिहेवियर है, चाइना को ओपनली यहाँ पे डिक्लेयर करना चाहिए कि एक्चुअली में यहाँ पे क्या हुआ है। चाइना बोल रहा है कि टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ पे ठीक है। तो ये था आज का कंटेंट दोस्तों, ज्यादा ज्यादा था नहीं आज। अब आ जाते हैं हम लोग एडिटोरियल डिस्कशन के ऊपर। एडिटोरियल डिस्कशन में हमको छह आर्टिकल्स आज डिस्कस करने हैं, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, बहुत डिटेल में देखेंगे क्या है। अगर वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों अब तक नहीं दबाया तो मैं फिर से रिवाइंड करा रहा हूं, दबा दीजिएगा, ठीक है। पीएमएलए वर्डिक्ट वाला आर्टिकल बस मैं एक यहाँ पे छोड़ रहा हूं, बाकी छह के छह आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करने हैं। पहला आर्टिकल इंडिया के वीट वेवर को लेकर, WTO demand is risk fraught. देखिए क्या बताया जा रहा है, क्या है, इंडिया की एक बहुत बड़ी डिमांड है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, वो ये है कि हमारा जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम है उसको डब्ल्यूटीओ की तरफ से हामी मिल जाए। हमें डब्ल्यूटीओ की तरफ से हमारे स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम में किसी भी प्रकार की कोई रोक रुकावट ना लगाई जाए। हमारा पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम क्या है, हम एडमिनिस्टर्ड प्राइस पे, जिसको इंडिया के अंदर मिनिमम सपोर्ट प्राइस बोलते हैं एमएसपी, इस पे सामान खरीदते हैं किससे, फार्मर्स से। अब होता क्या है कि ये जो पर्टिकुलर प्राइस होती है एमएसपी, ये मार्केट प्राइस से ज्यादा होती है। बहुत कम ही समय ऐसे होते हैं जैसे कि रशिया यूक्रेन वॉर हुआ तो दुनिया भर में ग्रेन्स के दाम बढ़ गए, तो जो मार्केट प्राइस हो गया वो बहुत ज्यादा हो गया, तो फार्मर्स को मार्केट में वीट बेचने में फायदा हो गया। लेकिन जब दुनिया नॉर्मल थी, रशिया भी वीट एक्सपोर्ट कर रहा था, यूक्रेन भी वीट एक्सपोर्ट कर रहा था, उस समय पे क्या हुआ था कि जो हमारे फार्मर्स थे ना, उनको मार्केट में वीट के दाम बहुत कम मिल रहे थे, तो वो चाहते थे कि सरकार एमएसपी के थ्रू वीट खरीदे।
सरकार खरीद भी रही थी। अब सरकार जब एमएसपी में वीट खरीदती है फार्मर से तो ज्यादा पैसा देती है मार्केट से। इस बात को लेकर डब्ल्यूटीओ नाराज है। डब्ल्यूटीओ का यह बोलना है कि भारत सरकार पब्लिक प्रोक्योरमेंट के अंदर, पब्लिक स्टॉक होल्डिंग के अंदर एमएसपी देके इन फार्मर से वीट ज्यादा दाम पे खरीदेगी और फिर ओवरऑल इस पर्टिकुलर वीट को इंटरनेशनल मार्केट में कम दाम पे बेचेगी, तो जो इंडिया का वीट है वो इंटरनेशनल मार्केट में कॉम्पिटिटिव हो जाएगा। ये मोनोपोलिस्टिक प्रैक्टिस है, इंडिया दुनिया भर के मार्केट को तोड़ देगा। इस प्रकार के बेबुनियाद इल्जाम इंडिया के ऊपर लगाए जाते हैं। प्रॉब्लम एक्चुअली में ये है, डब्ल्यूटीओ की इस बात की प्रॉब्लम नहीं है कि हम पब्लिक स्टॉक होल्डिंग कर रहे हैं। डब्ल्यूटीओ इस बात को मानता है कि आप पब्लिक स्टॉक होल्डिंग कर सकते हैं, मतलब एक देश अपनी फूड सिक्योरिटी के लिए, एक सरकार अपने किसानों से वीट खरीद सकता है। डब्ल्यूटीओ का प्रॉब्लम इस बात की है कि आप एमएसपी पे वीट मत खरीदो, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे वीट मत खरीदो, आप मार्केट रेट्स पे वीट खरीदो। लेकिन अगर एमएसपी के अंदर पंद्रह सौ रुपया पर क्विंटल मिल रहा है फार्मर को, तो मार्केट में तो ग्यारह सौ ही मिलेगा। तो ये जो फार्मर्स हैं वो सस्टेनेबल नहीं रह पाएंगे, प्रॉफिटेबल नहीं रह पाएंगे। और हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर की वैसे भी बैंड बजी हुई है, फार्मर सुसाइड हमारे यहाँ पे दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट है। तो डब्ल्यूटीओ के हिसाब से ये एमएसपी एक ट्रेड डिस्टॉर्टिंग सब्सिडी है, जहां पे सरकार फार्मर्स के लिए आर्टिफिशियली दामों को इन्फ्लेट कर दे रही है। भारत सरकार का बोलना है कि भाई हमें हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को सपोर्ट करने के लिए, हमारे फार्मर्स को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए एमएसपी जरूरी है। दूसरा, इस एमएसपी के थ्रू सरकार के पास जो भी पैसा आता है वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सॉरी जो अनाज आता है वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू पूरे देश भर में बांटा जाता है। इससे केंद्र की सरकार को नुकसान बहुत होता है पैसे के रिस्पेक्ट में, बट ओवरऑल देश की फूड सिक्योरिटी मेंटेन होती है। अच्छा, अभी के लिए क्या है कि डब्ल्यूटीओ के अंदर एक पीस क्लॉज है। वो पीस क्लॉज क्या बोलता है कि ठीक है भाई, अगर इंडिया जैसी developed countries public stock holding कर रही हैं, ओवरऑल ज्यादा दाम पे ग्रेन्स खरीद के अपने फार्मर से, तो उनके ऊपर लीगल एक्शन नहीं लगाए जा सकते, सैंक्शंस नहीं लगाए जा सकते। फूड सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए अभी के लिए पीस क्लॉज है। इंडिया इस पीस क्लॉज को परमानेंट करवाना चाहता है, बट डब्ल्यूटीओ की मेंबर कंट्रीज कभी भी इस पीस क्लॉज को परमानेंट नहीं होने देंगी। अभी अगर आप देखो तो डब्ल्यूटीओ की जो मिनिस्टीरियल मीटिंग हुई जून में जेनेवा में, उस समय पे जो डिक्लेरेशन आया फूड सिक्योरिटी के ऊपर, उसमें जो पैरा टेन था वो क्या बोलता है, we recognise that adequate food stocks can contribute to realization of members domestic food security objectives and encourage members with available surplus stocks to release them on international markets consistently with WTO rules. ये कंसिस्टेंटली विद डब्ल्यूटीओ रूल्स क्या बताता है कि किसी भी प्रकार से पीस क्लॉज को एक्सटेंड करने की बात नहीं की जा रही है, किसी भी प्रकार से इंडिया के जो कंसर्न्स हैं पब्लिक स्टॉक होल्डिंग को लेके, उनको मानने को डब्ल्यूटीओ की कंट्रीज तैयार नहीं है।
तो डब्ल्यूटीओ की कंट्रीज़ ज़ोर मार के इंडिया के ऊपर ये प्रेशर डाल रही हैं कि आप अपना ये एमएसपी का रिजीम बंद कर दो। डोमेस्टिकली देखिए इंडिया के लिए पॉसिबल नहीं है। आपने देखा फार्म लॉस के लिए कितना बवाल हुआ और फार्म लॉस में तीन फार्म लॉस पीछे रखने के बाद भी बहुत सारे फार्मर ऑर्गेनाइजेशन ये डिमांड कर रहे हैं कि इन फार्म लॉस को स्टैट्यूटरी लॉ के थ्रू लीगल करो। भारत सरकार ने इसके लिए कमेटी बना दी है। तो हमारे जो डोमेस्टिक कंपल्शन और एक्चुअली में हमें कुछ समय तक तो देखो, कुछ सालों तक तो अभी एमएसपी की ज़रूरत है। तो हमारे डोमेस्टिक कंपल्शन हमें इस बात पर मजबूर करते हैं कि हम public stock holding programme MSP programme चलाएँ। ठीक है, लेकिन ये जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की कंट्रीज़ हैं, ये हमें चलाने नहीं दे रही। तो कुल मिला के चीज़ें आगे आने वाले समय में इंडिया के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। अब यहाँ पे इंडिया का एक और कंसर्न था कि हम एमएसपी के थ्रू जो भी पब्लिक फ़ूड स्टॉकिंग कर रहे हैं उसको हम इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट भी कर सकें। जब ये यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ इंटरनेशनल मार्केट में वीट की कमी हुई। तो इंडिया ने बोला कि ठीक है भाई, हम वीट प्रोवाइड करेंगे। तो इंडिया का यह बोलना है कि ओवरऑल हमारे पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम के चलते जो तुमने हमारे ऊपर वीट एक्सपोर्ट पे बैन लगा रखे इस प्रकार के बैन को हटाओ, हमें ओवरऑल इंटरनेशनल मार्केट्स में वीट एक्सपोर्ट करने दो। लेकिन इस बात के लिए डब्ल्यूटीओ की कंट्रीज़ तैयार नहीं हो रही हैं। अब इस चीज़ को लेके हमारी निर्मला सीतारमन जी ने अभी इंडोनेशिया में बोला भी, फाइनेंस मिनिस्टर ने, कि इंडिया को फ़ूड एक्सपोर्ट करने की परमिशन दी जाए विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, खासकर वीट की। और जो हमारे, आप कह लो एमएसपी पब्लिक स्टॉक होल्डिंग के चलते जो हमारे ऊपर, आप कह लो you know restrictions लगे हुए उसके चलते हम अपने वीट को एक्सपोर्ट नहीं कर पाते, राइस को एक्सपोर्ट नहीं कर पाते, हम उन क्रॉप्स को खुले से एक्सपोर्ट नहीं कर पाते जो हमारी सरकार ने प्रोक्योर किए हैं एमएसपी रिजीम के अंदर। तो इंडिया इस रशिया यूक्रेन वॉर की क्राइसिस को कैपिटलाइज कर नहीं पाया, हमें कैपिटलाइज करने नहीं दिया गया। हाँ, वर्ल्ड फ़ूड प्रोग्राम के अंदर अगर फ़ूड जाना है तो इंडिया अपना वीट एक्सपोर्ट कर सकता है, बट नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में इंडिया के वीट एक्सपोर्ट में प्रॉब्लम आ गई। एक प्रकार से वीट एक्सपोर्ट हो रहा था, जो फार्मर्स थे उन्होंने एमएसपी रिजीम के अंदर सरकार को अपना वीट बेचा ही नहीं, क्योंकि सरकार अगर 1500 में लेगी तो मार्केट में 1700 में बिक रहा है, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में वीट के दाम बढ़ गए, तो दाम बढ़ गए तो फार्मर्स को बेचने में मज़ा आएगा, तो फार्मर्स मार्केट में वीट बेचने लगे। लेकिन जब इंडिया में कमी होने वाली बात आई तो इंडिया ने वीट एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया। इंडिया ने बोला कि हम केस टू केस बेसिस पे देखेंगे कि हाँ भाई हमें वीट एक्सपोर्ट करना है या नहीं करना है। अब ऑथर यहाँ पे ये बोल रहा है कि भाई समझिए, इस बार हमने जो वीट का प्रोक्योरमेंट किया है वो बहुत कम किया है। जो सरकारी वीट प्रोक्योरमेंट है इस सीज़न में वो पिछले साल से 57.5 परसेंट कम है। तो जब हम वीट का प्रोक्योरमेंट ही कम कर रहे हैं तो हम डब्ल्यूटीओ के साथ इस बात का निगोशिएशन क्यों कर रहे हैं कि हमें हमारे एमएसपी के अंदर प्रोक्योर किया हुआ वीट बेचने दो? तो हो सकता है सरकार का ये टारगेट होगा आगे आने वाले समय में एमएसपी के अंदर सरकार ज़्यादा प्रोक्योरमेंट करे। इस साल कम हुई है तो क्या हुआ, अगले साल ज़्यादा करे। इस साल तो देखिए प्रोक्योरमेंट कम हुई है, 57.5 परसेंट हमने कम प्रोक्योरमेंट किया है पिछले सीज़न के रिस्पेक्ट में।
तो ऑथर ये बोल रहा है कि एक्सपोर्ट के लिए वेवर मांगना सही नहीं है, ठीक है ना। ये डेवलप्ड कंट्रीज के सामने जाके भीख मांगने से, भीख तो खैर हम नहीं मांगते, हम ओवरऑल उनके साथ नेगोशिएट कर रहे हैं डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट्स के अंदर। डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट्स के अंदर निगोशिएट करके हम अपने फूड ग्रेन्स को इंटरनेशनल मार्केट में बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के एक्सपोर्ट करने की परमिशन चाहते हैं। वही परमिशन हमको यहाँ पे मिल नहीं पा रही है। तो इस बात को लेके इंडिया डब्ल्यूटीओ में पुश मार रहा है, और आज से पुश नहीं मार रहा है, लंबे समय से पुश मार रहा है। लेकिन इंडिया को एक बेसिक ट्रेट समझना पड़ेगा इन डेवलप्ड कंट्रीज का। ये डेवलप्ड कंट्रीज दोगली कंट्रीज है। जब इंडिया साउथ अफ्रीका ने सामने एक मैकेनिज्म रखा कि कोविड 19 की वैक्सीन, पेटेंट्स, ट्रेडमार्क्स, उसकी टेक्नोलॉजीज के ऊपर आप आईपी वेवर दे दो, ट्रिप्स वेवर दे दो, तो क्या इन कंट्रीज ने वेवर दिया? यूरोपियन कंट्रीज ने वेवर ही नहीं दिया। एक फर्जी किस्म का वेवर पास करा दिया है लेटेस्ट डब्ल्यूटीओ मीट में, जिसका कोई मतलब नहीं। तो जब ये कंट्रीज अपने ओवरऑल फायदे की बात आती है तब ये किसी भी प्रकार का वेवर नहीं देंगी, और देंगी भी तो बस फेस सेविंग के लिए दे देंगी। तो जब कोविड 19 की टेक्नोलॉजी, आप कह लो Covid 19 is once in a century pandemic, 100 साल में एक बार ऐसी कोई इवेंट आएगा, तो जब 100 सालों में एक ऐसा इवेंट आएगा, इस एक इवेंट के लिए भी ये डब्ल्यूटीओ की कंट्रीज वेवर देने को तैयार नहीं है, तो ओवरऑल इंडिया के वीट एक्सपोर्ट को ये वेवर दे देंगी, इंडिया ये सोच भी कैसे सकता है? तो इसीलिए यहाँ पे इंडिया को यह समझना जरूरी है कि इन डेवलप्ड कंट्रीज से, इन डब्ल्यूटीओ की कंट्रीज से वीट एक्सपोर्ट बैन हटाने को लेके ये जो नेगोशिएशंस है ये फ्यूटाइल है, ये बेकार है, ये हमें करने ही नहीं चाहिए। अगर हम इंटरनेशनल मार्केट में अपनी धाक बनाना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले तो ये करना है कि जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है यूनाइटेड नेशंस का, इसको मदद भेजो। जो भी ओवरऑल फूड के रिस्पेक्ट में इंडिया दूसरी कंट्रीज को मदद भेजना चाहता है वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के थ्रू भेजो। क्योंकि इस इंटरनेशनल क्राइसिस में यूनाइटेड नेशंस का जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसको एग्जेम्पशन मिल रखी है, ये इंडिया से वीट मंगवा सकता है, इंडिया के ऊपर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है अगर हम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को वीट बेच रहे हैं, क्योंकि हम बहुत ही ऑप्टिमम प्राइस पे इनको वीट बेचेंगे, हम बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी कर नहीं सकते। दूसरा, इंडिया को अपने डोमेस्टिक एग्रीकल्चर पॉलिसीज को सुधारने की जरूरत है ताकि हमारे फार्मर्स खुद इतने कॉम्पिटिटिव हो जाएं कि इंटरनेशनल मार्केट में मार्केट प्रिंसिपल्स के हिसाब से वो प्रॉफिटेबल हो सके, अपने वीट को एक अच्छे दाम पे बेच सकें, ठीक ठाक पैसा भी कमा सकें। हमें अपने पब्लिक स्टॉक होल्डिंग के अंदर प्रोक्योर किए गए वीट को इंटरनेशनल मार्केट में बेचने की जरूरत ही ना पड़े। तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पे दिए गए हैं। डब्ल्यूटीओ के साथ डील करने में इंडिया को अपना तरीका, अपनी स्ट्रेटजी, अपनी मोडस ऑपरेंडी बदलने की जरूरत है, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर अगला आर्टिकल है मैथ्यू इडिकिला का, representation all the way up.
बात की जा रही है द्रौपदी मुर्मू साहब, मैडम की। रायरंगपुर से रायजाना हिल्स प्रेसिडेंट के आपके लोग घर में ये पहुँच चुके हैं। पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं ये इंडिया की, ट्रूली मोमेंटस इवेंट है ये इंडिया के लिए। एसटी कम्युनिटी की पहली राष्ट्रपति और दूसरी विमेन प्रतिभा देवी पाटिल जी के बाद द्रौपदी मुर्मू जी यहाँ पे देश की राष्ट्रपति बन गई हैं। और she is the youngest person to be elected as president. अभी तक की सबसे कम उम्र के आप कह लो प्रेसिडेंट जो है वो द्रौपदी मुर्मू जी हैं इंडिपेंडेंट इंडिया में। यशवंत सिन्हा को उन्होंने प्रेसिडेंशियल पोल में हरा लिया, दो तिहाई वोट इनको यहाँ पे मिले, तो अपने आप में बड़ी जीत है। पहली आदिवासी वुमेन एक हम्बल बैकग्राउंड से देश की सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे पहुँची है। जन्म इनका मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में हुआ था, संथल ट्राइब की है। Santhal tribe is one of the largest ST communities of India. ये मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली रही थी उड़ीसा में। रायरंगपुर डिस्ट्रिक्ट को, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी को उन्होंने दो टर्म्स के लिए रिप्रेजेंट किया था 2000 से लेकर 2009 के बीच में, और गवर्नर ऑफ झारखंड झारखंड रही थी 2015 से लेकर 2021 के बीच में। अब सबसे खास बात यह है कि द्रौपदी मुर्मू जी की इस सक्सेस का श्रेय दिया जा रहा है तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन को। अगर ओवरऑल ग्राउंड लेवल पे रिप्रेजेंटेशन शुरू ना होता तो शायद द्रौपदी मुर्मू आज की डेट में प्रेसिडेंट नहीं बनती। इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रिप्रेजेंटेटिव लोकल गवर्नमेंट ये बहुत मेजर रोल प्ले करती है। द्रौपदी मुर्मू जी ने जो अपना पॉलिटिकल कैरियर शुरू किया था वो शुरू किया था रायरंगपुर नगर पंचायत से एज अ काउंसिलर। फिर ये बाद में वार्ड मेंबर बनी थी एक एसटी कम्युनिटी की वुमेन रिजर्व सीट से, और धीरे धीरे करके आज ये राष्ट्रपति बन गई। मतलब इनकी जो पॉलिटिक्स में एंट्री हुई थी वो एंट्री इनकी लोकल गवर्नमेंट के थ्रू हुई थी, और वो इसीलिए पॉसिबल था क्योंकि हमारे देश के अंदर लाया गया तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे के अंदर, जिसके चलते पंचायत और म्यूनिसिपैलिटी के मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है। तो ये जो रूरल और अर्बन लोकल गवर्नमेंट्स है ये अपने फंक्शंस, फंड्स और फंक्शनरीज के थ्रू ग्राउंड पे सेल्फ गवर्नमेंट की तरह काम करती हैं और अपने आप में इकोनॉमिक डेवलपमेंट और सोशल जस्टिस के सिद्धांत को आगे लेके जाती हैं। ओवरऑल महात्मा गांधी जी का ये जो लॉन्ग हैंड विजन था इसको यहाँ पे ये पूरा करते हुए नजर आ रहे हैं। एक बार अच्छा, एक चीज और है, ये जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन है ना, ये लाया गया उन्नीस सौ बानवे में। कुछ लोग पूछेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस से जब लेके 1950 तक डिबेट चल रही थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, तब इसको क्यों नहीं लेके आया गया? देखिए उस समय पे भी इसकी बात हुई थी, लेकिन उस समय पे बी आर अंबेडकर साहब और, और बहुत से जो कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरी थे उन्होंने इस आइडिया को रिजेक्ट किया। उन्होंने बोला कि भाई विलेज तो लोकलिज्म की बात करता है, नैरो माइंडेडनेस की बात करता है, इग्नोरेंस की बात करता है, कम्युनलिज्म की बात करता है। ये बात बिल्कुल सही थी। भाई आजादी के समय पे नेशनैलिटी वाली फीलिंग थोड़ी कम थी, लोग अपने ही दकियानुसी ख्यालों में डूबे हुए थे, इग्नोरेंस की बात करते थे, कास्ट की बात करते थे, धर्म की बात करते थे। तो इसके चलते उस समय पे गाँव को रिप्रेजेंटेशन दे दिया जाता तो देश को तोड़ने वाली बात होती, इसलिए लोकल लेवल पे रिप्रेजेंटेशन दिया नहीं गया।
लेकिन डेवलपमेंट के रिस्पेक्ट्स में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन ने ग्राउंड लेवल पे जो लोग थे, उनको मौका दिया कि हाँ भाई, वो एडमिनिस्ट्रेशन में, पॉलिसी मेकिंग में एक मेजर रोल प्ले कर सकते हैं। पंचायती इंस्टीट्यूट्स यहाँ पे बनाए गए, लोकल गवर्नमेंट्स बनाई गई, एससी और एसटी के मेंबर्स को इलेक्टेड काउंसिल्स में जगह दी गई। आज की देखें तो एससी एसटी मेंबर्स को तो है ही रिजर्वेशन, उसके साथ साथ women ST women SC members को भी यहाँ पे रिजर्वेशन है। तैंतीस परसेंट रिजर्वेशन है अगर आप देखो तिहत्तरवें चौहत्तर संशोधन के हिसाब से। लेकिन बहुत सी राज्य सरकारें, आप कह सकते हो कि लगभग 20 राज्य ऐसे हैं जहां पे पंचायतों में वुमेन को 50 परसेंट रिजर्वेशन दिया गया। सितंबर 2020 का डाटा बताता है कि इंडिया के अंदर अगर टोटल पंचायत रिप्रेजेंटेटिव 31 लाख 87,320 है तो उसमें से वुमेन है 14 लाख 53,000, ऑलमोस्ट आप कह सकते हो 50 परसेंट से थोड़ी सी ही कम है। तो ये बताता है कि जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन है, इसने ग्राउंड लेवल पे लोकल गवर्नमेंट की नींव डाली और इस लोकल गवर्नमेंट के चलते बहुत सारे एस्पायरिंग पॉलिटिशियंस, बहुत सारे एस्पायरिंग इंडिविजुअल्स जो देश के लिए कुछ करना चाहते थे वो आगे आए और उसी में एक है आपकी द्रौपदी मुर्मू जी। ठीक है, लेकिन समय समय पे लोकल गवर्नमेंट्स के एडमिनिस्ट्रेशन को लेके भी सवाल उठते रहते हैं। जैसे कि रिसेंटली अगर आप देखो तो बहुत सी राज्य की सरकारों ने, जैसे महाराष्ट्र ने ओबीसी का कोटा लाने की कोशिश की लोकल बॉडीज में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको अपोज किया। फिर कई बार लोकल बॉडी इलेक्शंस में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को एक क्राइटेरिया रखा गया, जिस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई, ये जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला क्राइटेरिया है वो सही है, एक basic amount of education ground level पे एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। और यह भी बताया गया कि जो पंचायत वुमेन लेड है वो गुड्स को अच्छी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, वुमेन के लिए ओवरऑल जो सोशल इंडिकेटर्स है बेहतर करती हैं, बच्चियों की पढ़ाई में एक मेजर रोल प्ले करती हैं। और बहुत से लोगों का जो ये बोलना था कि द्रौपदी मुर्मू को एक पपेट की तरह इस्तेमाल किया जाएगा, ओवरऑल ये सही तरीके से प्रेसिडेंट का काम नहीं कर पाएंगी, इस बात को लेके भी द्रौपदी मुर्मू जी के पास्ट को खंगाला जा रहा है। तो जब ये झारखंड की गवर्नर थी उस समय पर रघुबर दास की बीजेपी की सरकार थी और सरकार छोटा नागपुर टीनेंसी एक्ट पास करा रही थी, जिसको ओवरऑल अमेंडमेंट के लिए वापस भेज दिया था द्रौपदी मुर्मू जी ने। तो द्रौपदी मुर्मू जी पास्ट में कुछ ऐसे काम कर चुकी हैं जिससे यह पता चलने वाला है कि ये पपेट की तरह तो काम नहीं करेगी, कुछ ना कुछ चीजों में अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी को ये सही तरीके से निभा पाएंगी। तो इनका जो इलेक्शन है इसको एक प्रोग्रेसिव फैक्ट की देखा देखा जा रहा है इंडिया के अंदर। ठीक है भाई, फिर आ जाते हैं bringing Eurasia closer, the international north south transport corridor which aims to bring Eurasia closer towards a laudable objective. अभी रिसेंटली हुआ क्या, रेल फ्रेट डॉट कॉम के दो चालीस फीट कंटेनर जिसमें वुड लैमिनेट शीट आ रही थी, तो कैस्पियन सी में रशिया का जो वेस्टर्न पोर्ट है अस्त्रखान पोर्ट, यहां से एक सामान लोड हुआ, वो पहुंचा ईरान।
फिर ईरान में वो पूरा डिस्टेंस तय करता हुआ साउथ में इंडियन ओशन पे जो बंदर अब्बास पोर्ट है वहाँ पहुँचा। बंदर अब्बास पोर्ट से वो सामान शिप में लोड हुआ और वो पहुँचा मुंबई के नावा शेवा पोर्ट। तो ये जो पूरी की पूरी जर्नी थी, ये जर्नी दिखाती है international north south transport corridor की इंपॉर्टेंस। आईएनएससीटीसी ये इंडिया के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉरिडोर है और ऑथर ये बताने की कोशिश कर रहा है कि रशिया यूक्रेन वॉर में रशिया को अपोज ना करने की जो वजह बताई गई है भारत सरकार की, वो क्या है कि इंडिया रशिया के ऊपर मिलिट्रीली डिपेंडेंट है, रशिया से ऑयल और गैस सस्ती आ रही है, इंडिया की नॉन अलाइनमेंट की थ्योरी है। लेकिन एक और बहुत बड़ी वजह जो कि पॉइंट आउट नहीं की जाती है वो है INSTC, international north south transport corridor. ये जो रेड सी और फिर स्वेज कैनाल और मेडिटेरेनियन सी वाला रास्ता है, इसके ऊपर ओवर डिपेंडेंस इंडिया कम करने के लिए और पाकिस्तान को स्किप करके अफगानिस्तान और सेंट्रल एशियन कंट्रीज का एक्सेस पाने के लिए आईएनएसटीसी इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कहीं ना कहीं ये आईएनएससीटीसी के अंदर एक पोटेंशियल है कि यूरेशियन फ्री ट्रेड एरिया को प्रमोट कर सकता है। समझ गए? तो आईएनएसटीसी एक बहुत मेजर वजह है जिसकी वजह से आप ये कह सकते हो कि इंडिया ने रशिया के यूक्रेन इन्वेजन को क्रिटिसाइज नहीं किया। आईएनएसटीसी का अगर लीगल फ्रेमवर्क देखा जाए तो इसको साइन किया गया था ईरान, इंडिया, रशिया के द्वारा Euro Asian conference on transport 2000 में, और बाद में Kazakhstan, Belarus, Oman, Tajikistan, Azerbaijan, Armenia, Syria सबने आईएनएसटीसी को यहाँ पे साइन किया। तो अपने आप में आईएनएसटीसी का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज्यादा है। ये जो आईएनएसटीसी है ये एक बार फुल्ली ऑपरेशनल हो गया तो फ्रेट की कॉस्ट को 30% कम कर सकता है, जर्नी में लगने वाले समय को 40% तक कम कर सकता है। और स्विज कैनाल के ऊपर जो डिपेंडेंस है कि भाई इंडियन ओशन से आप रेड सी में घुसे, फिर स्विज कैनाल में आए, फिर मेडिटेरेनियन पहुँचे, तो स्विज कैनाल के ऊपर डिपेंडेंस कम कर सकता है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि हमारी इजिप्ट के साथ कोई दुश्मनी है इसलिए हम स्विज कैनाल के ऊपर डिपेंडेंस कम करना चाहते हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ था कि स्विज कैनाल में ज्यादा ट्रैफिक के चलते एक एवर गिवन नाम का कंटेनर, एवर ग्रीन नाम का कंटेनर फंस गया था और पूरा का पूरा ट्रैफिक ब्लॉक हो गया था। मेडिटेरेनियन सी और रेड सी की कनेक्टिविटी में स्विज कैनाल बहुत जरूरी है। तो ओवर डिपेंडेंस किसी भी चीज के ऊपर अच्छी नहीं होती। इसीलिए इंडिया क्या कर रहा है कि ईरान के चाबहार पोर्ट में इन्वेस्ट कर रहा है और इस चाबहार पोर्ट को आईएनएसटीसी के साथ जोड़ के चाबहार जाहेदान रेलवे लाइन के थ्रू इंडिया पूरे के पूरे इस सेंट्रल एशियन रीजन से जुड़ जाएगा और पाकिस्तान की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। और कहीं ना कहीं तालिबान भी इस आईएनएसटीसी प्रोजेक्ट को सपोर्ट कर रहा है। जाहेदान आप कह सकते हो कि ऑलमोस्ट अफगानिस्तान के बॉर्डर पे चाबहार जाहेदान 500 किलोमीटर रेलवे लाइन भी इंडिया बना रहा था। हालाँकि ईरान ने बोला बनाएँगे, लेकिन अभी भी इरकॉन इंटरनेशनल इस पर्टिकुलर रेलवे लाइन को बनाने के लिए काफी कुछ कर रहा है। भारत सरकार बायलेटरली ईरान के साथ इंगेज कर रही है और ईरान भी इंटरेस्ट दिखा रहा है। तो अगर आप देखो तो इंडिया पोर्ट ग्लोबल लिमिटेड ने चाबहार पोर्ट बनाया है, जिसमें जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट और कांडला पोर्ट ट्रस्ट दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। ईरान को एग्जिम बैंक के द्वारा लाइंस ऑफ़ क्रेडिट प्रोवाइड की गई। तो बेसिकली आईएनएसटीसी में इंडिया, ईरान, रशिया ही नहीं जुड़ रहे हैं। कजाकिस्तान, बेलारूस, सारे सेंट्रल एशियन स्टेट्स, अजरबैजान आसपास की कंट्रियाँ जुड़ रही हैं, क्योंकि सबको इसका फ़ायदा नज़र आ रहा है ट्रेड के रिस्पेक्ट में। तो इससे इंडिया क्या करेगा? पाकिस्तान से जो हमें लैंड एक्सेस नहीं मिल रहा है इन कंट्रीज़ का, इस पर्टिकुलर खामी को हटा सकता है। आगे आने वाले समय में खुद पाकिस्तान को यह समझ में आएगा कि आईएनएसटीसी के साथ जुड़ने में फ़ायदा है इकोनॉमिकली। एक समय हो सकता है ऐसा आ जाए जिस समय पे पाकिस्तान को समझ में आए कि यार इकोनॉमिकली डिसएंगेज रहना, इंडिया के साथ अलग रहना, आइसोलेटेड रहना, ये हमारे इंटरेस्ट में नहीं है। क्योंकि इकोनॉमिक इंटरेस्ट एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट होता है। आप सिर्फ़ ओवरऑल आइडियोलॉजिकल बेसिस पे और पास्ट के बेसिस पे किसी कंट्री से लगातार पंगा मोले रहो तो वो एक दिमाग वाला काम नहीं है। तो let's see आगे ऐसा हो जाए शायद। तो ये जो north south corridor transport corridor, एक और चीज़, चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव इसके आसपास से गुजर रहा है। तो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव तो देखो चल रहा है नो डाउट, इंडिया के लिए ज़रूरी अच्छा नहीं है क्योंकि सीपीईसी इसका पार्ट है, हमारे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से निकलता है, चाइना की धाक इससे बढ़ती है, लेकिन बीआरआई प्रोजेक्ट को भी कॉम्प्लीमेंट कर सकता है आईएनएसटीसी। कहीं ना कहीं आईएनएसटीसी बीआरआई प्रोजेक्ट से भी जोड़ सकता है, इसका इंडिया को कहीं ना कहीं फ़ायदा ही होगा। हालाँकि बीआरआई से हमें सिर्फ़ एक प्रॉब्लम है कि इसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से निकलता है, जो कि हमारा इलाका। ठीक है, फिर अभी रिसेंटली क्वाड समिट हुआ मई 2022 में। एक्चुअली आईएनएसटीसी के लिए एक और बात यहाँ पे बताई जा रही है, इंडिया जिस भी मल्टीलेटरल या बाई एंगेजमेंट आप कह लो बाईलेटरल इवेंट्स में पार्टिसिपेट करता है, वहाँ पे जैसे क्वाड हो गया तो क्वाड को बड़ी आप कह लो प्रायोरिटी दी जाती है, जी सेवन, जी ट्वेंटी, इन समिट्स को बड़ी प्रायोरिटी दी जाती है। लेकिन आईएनएसटीसी एक ऐसा हीरा है जिसकी चमक दुनिया को दिखाई नहीं दे रही, जिसके बारे में मीडिया में ज्यादा बातचीत होती नहीं, लेकिन ये आईएनएसटीसी एक गेम चेंजिंग इनिशिएटिव है। ओवरऑल इंडिया की जो धाक है सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, अफ़गानिस्तान में, ईरान में, वो आईएनएसटीसी बढ़ा सकता है। समझ गए? तो कहीं ना कहीं आईएनएसटीसी एक ऐसा लॉडेबल इनिशिएटिव है जिसको ज्यादा मीडिया कवरेज नहीं मिलती, लेकिन ये आईएनएसटीसी बताता है कि इंडिया एक ऐसी फॉरेन पॉलिसी लेके चल रहा है जो कि नॉन अलाइनमेंट भी है और मल्टी अलाइनमेंट भी है। मल्टी अलाइनमेंट में हम क्वाड के साथ भी इनिशिएट कर रहे हैं, हम एससीओ के साथ भी इनिशिएट कर रहे हैं, हम आईएनएसटीसी के साथ भी इनिशिएट कर रहे हैं। इसके चलते कभी-कभी इंडिया की पॉलिसी को मॉरल इंडिसिसिवनेस, डिप्लोमेटिक रेटिसेंस और आइडियोलॉजिकल कंफ्यूजन से भी देखा जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये गेम चेंजिंग जबरदस्त पॉलिसी है जिसके थ्रू हम अपने सारे पत्ते खुले रखे हैं। मतलब हमने अपने पत्ते बिछा रखे हैं, सबके साथ अपना एंगेजमेंट खोल रखा है, कभी भी कोई पत्ता डाल के हम किसी के साथ भी बेनिफिट के साथ बायलेटरली एंगेज कर सकते हैं, हमें कोई रोकेगा नहीं। तो ये बातें यहाँ पे बताई जा रही।
फिर भाई स्ट्राइकिंग अ पॉलिटिकल बैलेंस, क्या बीजेपी और द्रविड़ मुनेत्र कज़गम के बीच में दोस्ती हो रही है? देखिए वैसा तो देखा जाए तो जो आइडियोलॉजिकली डीएमके के व्यू पॉइंट है और बीजेपी का व्यू पॉइंट है वो बहुत हद तक अलग है। इलेक्शन के मुद्दे को लेकर जब 2021 में तमिलनाडु के इलेक्शन हो रहे थे तो बीजेपी की अलाई थी all India Anna Dravida Munnetra Kazhagam AIADMK। अब एआईएडीएमके हार गई, डीएमके आ गई। तो इलेक्शन से पहले तमिलनाडु के डीएमके ने क्रिटिसाइज किया बीजेपी को, इलेक्शन के बाद भी बहुत बातों पर क्रिटिसाइज किया। इनफैक्ट स्टालिन साहब ने तो अपोजिशन का पूरा एक ग्रुप बनाने की कोशिश की। स्टालिन साहब ने अपोजिशन को यूनाइट करना चाहा। इन्होंने सैंतीस लीडर्स को चिट्ठी लिखी, अलग अलग राज्य और नेशनल पॉलिटिक्स को, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सोनिया गांधी जी को, बहुत सारी अपोजिशन के चीफ मिनिस्टर्स को, और उन्होंने बोला कि हमें एक all India federation for social justice बनाना चाहिए। ये बेसिकली बीजेपी को काउंटर करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बना रहे थे। फिर उन्होंने नीट के मुद्दे को लेके कि तमिलनाडु के अंदर नीट का एडमिशन आप बारहवीं कक्षा के नंबरों पे ही होने दो, हमें एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाना, इस बात को लेके ग्यारह नॉन बीजेपी स्टेट्स और बाकी बीजेपी स्टेट्स को भी उन्होंने चिट्ठी लिखी। बट ओवरऑल इस पे ज्यादा कुछ हुआ नहीं। रिसेंटली यहाँ पे ये देखा जा रहा है कि डीएमए का जो स्टांस है, डीएमके का, द्रविड़ मुनेत्र कज़गम, वो बीजेपी की तरह थोड़ा सॉफ्टन हो रहा है। देखिए क्या है, पिछले कुछ महीनों में प्रधानमंत्री मोदी जी दो बार एक स्टेज पे आए हैं स्टालिन साहब के साथ। अब पहली बार तो पॉलिटिकल बॉन होमी इतनी अच्छी नजर नहीं आई, लेकिन दूसरी बार अभी जो चेस ओलंपियाड हुआ था, इसमें भी जो स्टेज थी वो शेयर की किसने, मोदी जी ने स्टालिन साहब। और यहाँ पे स्टालिन साहब थोड़ा बहुत मोदी जी की तारीफ करते हुए नजर आए, क्योंकि मोदी जी जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब उन्होंने ग्रैंड चेस फेस्टिवल गुजरात में कंडक्ट करवाया था बीस हजार प्लेयर्स के साथ। तो इस बात को स्टालिन साहब ने पॉइंट आउट किया और मोदी जी की तारीफ की। तो ये जो पर्टिकुलर इवेंट हुआ इसके बेसिस पे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल बॉन होमी बनती नजर आ रही है मोदी जी के बीच में और स्टालिन साहब के बीच में। हालांकि इसके बावजूद डीएमके बोलता है कि हमारी आइडियोलॉजी बीजेपी से अलग है, हम बीजेपी से बिल्कुल अलग हैं, ओवरऑल ऐसा नहीं है कि हम बीजेपी के साथ हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसी बातें हो रही हैं कि हो सकता है कि डीएमके और बीजेपी के बीच में कोई बातचीत चल रही हो, ओवरऑल डेवलपमेंट को लेके बीजेपी डीएमके के साथ कोऑर्डिनेट कर रही हो, क्योंकि नो डाउट स्टालिन साहब की पॉपुलैरिटी और डीएमके की पॉपुलैरिटी तमिलनाडु में बहुत ज्यादा है। लेकिन at the same point of time DMK के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो समय समय पर बोलते रहते हैं कि हम अपनी ऑटोनॉमी के लिए लड़ेंगे, हम अपने राइट्स के लिए लड़ेंगे, हम बीजेपी के आइडियोलॉजिकल आपके लोग काउंटर में नहीं आएंगे, मतलब आइडियोलॉजिकल नैरेटिव को नहीं मानेंगे, हम अपनी तमिल आइडेंटिटी को लेके चलेंगे। अब आप कह सकते हो आर एन रवि साहब जो केंद्र के रिप्रेजेंटेटिव हैं, ये इन्होंने जो रिसेंट स्टेटमेंट्स दिए इसको भी डीएमके ने क्रिटिसाइज किया। तो ओवरऑल ऐसा लग रहा है कि शायद एक बॉन होमी सी बनती नजर आ रही बीजेपी डीएमके के बीच में। हालांकि डीएमके के लीडर्स अक्सर कर बोलते रहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं और हम बीजेपी के आइडियोलॉजिकल नैरेटिव का हिस्सा नहीं बनेंगे। Let's see आगे क्या हो क्या था।
फिर एन अलार्मिंग फॉल। देखिए पार्लियामेंट्री फंक्शनिंग की काम करने के तरीके में एफिशिएंसी में कमी आई है, ये बताया जा रहा है। अब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो लेजिस्लेशन पे डिलिबरेट नहीं करते, उसमें समय बर्बाद नहीं करते, फालतू की चीजों पे लड़ाई करते हुए नजर आता हूँ। पार्लियामेंट्री कमिटीज में डिस्कशंस नहीं होते, पार्लियामेंट्री सेशन में ठीक से बातचीत नहीं होती, ओवरऑल किसी पर्टिकुलर मुद्दे को लेकर अपोजिशन चिल्लाता रह जाता है और जब सच में कोई बिल पास कराने का समय आता है तो उसको पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर नहीं किया जाता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इसके ऊपर प्रॉपर तरीके से बातचीत नहीं करते हैं, बस प्रोटेस्ट का एरेना बन के रह गया है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और उस प्रोटेस्ट को भी दबाया जाता है। रिसेंटली 27 एमपीज को प्यूनिटिव मेजर्स लिए गए, उनको पार्लियामेंट से स्थगित किया गया क्योंकि वो प्ले कार्ड्स खरीद के खड़े थे। फिर जो अधीर रंजन चौधरी वाला मुद्दा हुआ कि इन्होंने द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपत्नी बोल दिया, फिर सोनिया गांधी की जो ईडी की क्वेश्चनिंग हो रही थी इसको लेके बहुत सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट धरने पे बैठ गए। तो हमारी पार्लियामेंट के अंदर क्वालिटी जो है काम करने की वो बहुत बड़ी तरीके से गिर रही है, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। Quality is downfalling, this is the basically gist of the article. अब हमारी पार्लियामेंट के अंदर प्रॉपर डिस्कशंस नहीं होते, प्रॉपर डिबेट्स नहीं होती। क्या होता है कि अपोजिशन कई बार यहाँ पे प्राइस राइस की डिबेट करने की बात कर रहा है, बट रूलिंग पार्टी उसको मान नहीं रही है। लोकसभा और राज्यसभा के जो सेक्रेटेरिएट्स हैं वो ये दिखा रहे हैं कि पिछले आठ सालों में जब से बीजेपी ताकत में रही है 2014 से लेकर 2022 और उससे पहले के आठ साल 2006 से लेकर 2014, 2006 से लेकर 2014 जब कांग्रेस का राज था उस समय पे जितने भी एमपीज को एक्सपेल किया गया उससे तीन गुना ज्यादा एमपीज को 2014 से लेकर 2022 के टाइम पीरियड में एक्सपेल किया गया। तो पार्लियामेंटेरियंस के बीच में हॉस्टिलिटी बढ़ रही है, कोऑर्डिनेशन करके देश का भला करने वाला जो एलिमेंट है वो यहाँ पे कम होता नजर आ रहा है। और जब भी कोई की बिल पास कराया जाता है तो उस की बिल के ऊपर प्रॉपर बहस नहीं होती, बस उसको हेस्ट में पास करा दिया जाता है। अगर प्रॉपर कह लो अपोजिशन नहीं भी है, धरने पे बैठा है तो भी उसको पार्लियामेंट के अंदर पास करा दिया जाएगा। पार्लियामेंट के अंदर बहुत से ऐसे टूल्स, मैकेनिज्म, स्ट्रक्चर्स और प्रेसिडेंट्स हैं जिसके बेसिस पे इफेक्टिव लेजिस्लेशन किया जा सकता है, डिलिबरेशन को इनकलकेट किया जा सकता है, बट वो डिलिबरेशन हो नहीं रहा है। इसके चलते फुल्ली फंक्शनल डेमोक्रेसी की तरह हम काम कर नहीं पा रहे हैं। पार्लियामेंटेरियंस को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे समझने की जरूरत है, ये यहाँ बताया जा रहा है। फिर आगे बात करते हैं कोर कंस्ट्रेंट्स। यहाँ पे बेसिकली इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बात की जा रही है। देखिए जो आठ कोर सेक्टर्स हैं हमारी इकोनॉमी के, इनके बारे में बहुत डिटेल में मैंने कल Current Affairs में बताया था। इनकी ग्रोथ क्या रही है? अप्रैल 2022 में इनकी ग्रोथ थी 9.3% विद रिस्पेक्ट टू अप्रैल 2021 ईयर ऑन ईयर। मई में ग्रोथ थी 19.3%, जून में ग्रोथ थी 13.7%। पहला जो क्वार्टर है अप्रैल मई जून का 2022-23 का, इसमें जो ग्रोथ है वो 13.7% है पिछले साल के क्वार्टर वन के रिस्पेक्ट में, और ये अच्छी ग्रोथ है क्योंकि अगर आप देखो तो जो क्वार्टर वन था 2021-22 का, अप्रैल मई जून 2021, उसमें अच्छी खासी ग्रोथ हुई थी 26 परसेंट ग्रोथ हुई थी किसके रिस्पेक्ट में? अप्रैल, मई, जून 2020 के रिस्पेक्ट में। लेकिन अब आपको कैच समझना पड़ेगा। अप्रैल, मई, जून 2020 लिटरली पूरा इंडिया बंद था, सबसे खतरनाक लॉकडाउन लगा था। इसलिए अप्रैल, मई, जून 2020 के रिस्पेक्ट में 2021 में 26 परसेंट ज़्यादा ग्रोथ नज़र आई। अब उस 26 परसेंट से 13.7 परसेंट ज़्यादा ग्रोथ नज़र आई है 2022 में। अच्छी खबर है, लेकिन ऑथर बोल रहा है कि भाई देखो इतनी अच्छी खबर है नहीं। क्यों? तो उसका रीजन ये है कि अगर आप मई का इंडस्ट्रियल आउटपुट देखोगे प्री पैंडेमिक के लेवल से, तो पैंडेमिक से पहले 2019 से अगर आप मई 2022 को कंपेयर करते हो तो इंडस्ट्रियल आउटपुट केवल 1.7 परसेंट ज्यादा है। मतलब क्या है? मतलब यह है कि पैंडेमिक के इफ़ेक्ट को हम निगेट कर पाए। अगर 2019 में आठ कोर सेक्टर्स का आउटपुट देखो आप जून में, और यही आउटपुट आप 2022 में देखो तो 8 परसेंट ज्यादा नजर आ रहा है। तो आठ कोर सेक्टर्स का जो आउटपुट था 2019 में जून में, और 2022 में जो है 8 परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो कुल मिला के 26 परसेंट तेरह परसेंट पे ध्यान मत दीजिए, हमें ध्यान इस बात पे देने की जरूरत है कि एक्चुअली में हम 2019 के कंपैरिजन में कितना बढ़े हैं। फिर अगर टोटल इंडस्ट्रियल आउटपुट की बात की जाए, ये जो मैंने आपको फिगर बताए थे ना 9.3 परसेंट, नाइनटीन पॉइंट थ्री, बारह पॉइंट सात, ये आठ कोर इंडस्ट्रीज के बताए थे। अब पूरे इंडस्ट्रियल सेक्टर की अगर आप बात करो तो पूरा इंडस्ट्रियल सेक्टर अप्रैल में 6.7 परसेंट बढ़ा अप्रैल 2022 में अप्रैल 2021 से कंपैरिजन में, और मई में 19.6 परसेंट बढ़ा है, और जून में कहीं ये 9 से 13 परसेंट के बीच में बढ़ा है, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। इस बार की जो जून की ग्रोथ है वो बहुत अच्छी नहीं बताई जा रही है। देखा जाए तो चार इंफ्रास्ट्रक्चर के सेक्टर्स बढ़े हैं। एक तो कोल आउटपुट बढ़ा इकतीस पॉइंट एक परसेंट, एक सीमेंट आउटपुट बढ़ा है उन्नीस पॉइंट चार परसेंट, क्रूड ऑयल आउटपुट कम हुआ है, ये मैंने कल भी आपके साथ डिस्कस किया था। नेचुरल गैस का आउटपुट एक पॉइंट टू परसेंट बढ़ा, स्टील का आउटपुट थ्री पॉइंट थ्री परसेंट बढ़ा। रिफाइनरी प्रोडक्ट्स तेजी से बढ़े पंद्रह पॉइंट एक परसेंट। हमने रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट तेजी से किया, हालाँकि इसके ऊपर फिर एक एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी गई। इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन पंद्रह पॉइंट पांच परसेंट बढ़ा प्रोडक्शन। अब आगे आने वाले समय में कुछ प्रॉब्लम है। देखिए मानसून है, पानी बरसने का समय, इस समय पे माइनों में कभी कभी पानी भर जाता है, तो कोल के प्रोडक्शन में प्रॉब्लम आ सकती है। हो सकता है आगे आने वाले समय में हमें कोयला ज्यादा इंपोर्ट करना पड़े, क्योंकि हमारी जो डोमेस्टिक माइंस है कहीं कहीं पे पानी भर जाता है तो जो कोयले की पैदावार है वो थोड़ी कम हो जाती है। फिर अगर आप देखो तो मंथ ऑन मंथ जून का डाटा अगर आप मई से कंपेयर कर रहे हो, जून 2022 का मई 2022 से, तो केवल दो सेक्टर्स मंथ ऑन मंथ बढ़ते नजर आ रहे हैं, सीमेंट, फर्टिलाइजर, बाकी सारे सेक्टर्स तेजी से नीचे गिरे हैं। समझ गए बात को? एक चीज बहुत अच्छी है मई 2022 और जून 2022 से कंपैरिजन में, जून 2022 में केंद्र की सरकार ने अड़सठ हजार करोड़ खत्म किया है कैपिटल स्पेंडिंग पर, और मई में खत्म किया था अट्ठाईस हजार करोड़। तो इस ग्लोबल टर्मोइल के समय में अगर केंद्र की सरकार पैसा ज्यादा खत्म करती है कैपेक्स एक्सपेंडिचर पे, कैपिटल एक्सपेंडिचर पे, तो डेफिनेटली ओवरऑल वो हमारी इकोनॉमी को एक पॉजिटिव पुश देगा।
तो ये था पूरा का पूरा एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको मजा आया उस लेक्चर को सुन के। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना, पढ़ते लिखते रहिए। हो सके तो लोगों के साथ लेक्चर्स को शेयर करें, जितना ज्यादा आप शेयर करते हो that is sharing and caring. Video का रिकमेंडेशन बढ़ते हैं, एल्गोरिथम में मदद मिलती है। सुपर thanks का ऑप्शन दबा सके तो जरूर।